तुम सब कुछ गलत समझ रहे हो। तो ये सुनने के बाद वो स्माइल करते हुए कहता है तो क्या तुम मेरे को पसंद करते हो? वो चिढ़ते हुए कहता है ठीक है फिर अपने आप से आगे बढ़ो। यान कहता है मैं श्योर नहीं हूँ कि तुम्हारी ये एम्परर स्वॉर्डमैनशिप कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, लेकिन भले ही मैं ऐसा देख रहा हूँ लेकिन मैंने पिछले दस सालों से ज़िंदगी और मौत की लड़ाई लड़ी है और मैं कम से कम खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए तो काफ़ी स्किलफुल हूँ। वो कहता है अच्छा ऐसा क्या, तो फिर चलो तुम्हारी स्किल्स का टेस्ट लेते हैं। और फिर वो स्पीड तलवार से बाहर निकल आती है और वो असल में एक लड़की होती है शायद, जिसको देखकर वो एकदम शॉक हो जाते हैं और कह रहा होता है व्हाट द हेल, तुम तो एक लड़की हो। वो कहती है हालांकि सैकड़ों साल बीत गए हैं लेकिन लोगों का रिएक्शन तो अभी भी वही है। क्या ये मानना इतना मुश्किल है कि एम्परर के गार्ड्स के कैप्टन एक लड़की हो सकती है? वो कहता है वेल मुझे लगता है कि हाल ही में जो कुछ भी हो रहा है उसकी तुलना में तो ये कुछ भी नहीं है। वो लेडी कहती है तो फिर चलो देखते हैं कि तुम वाकई में कितने ज़्यादा स्किलफुल हो। वो कहता है क्या यहाँ पर? और वो लेडी कहती है अगर ये तुम्हारी पसंद के हिसाब से नहीं है तो आप लोग कहीं और भी जा सकते हैं, और कल रात तुम तो एक ही सेकंड में कहीं पर भी जाने में समझ थे ना, क्या तुमको याद है कि उस समय क्या हो रहा था? वो कहता है ज़रा मुझे याद करने दो, पहले ये जब हुआ था जब मैं वहाँ पर उन सोल्जर्स को क्लोजली देखने की कोशिश कर रहा था कि आखिर वो क्या मूव कर रहे हैं, और दूसरी बार ये जब हुआ था जब मैं रोंडो को आवाज़ दे रहा था खड़े होकर कि वो मेरे को सुन ले, और फिर सडनली मैं उसके पास टेलीपोर्ट हो गया था। शायद अगर मैं अपनी नज़रों से किसी स्पॉट को देखूँ तो शायद मैं वहाँ पर टेलीपोर्ट हो सकता हूँ। वो लेडी बोलती है वेल फिर मुझे लगता है कि अपन को इसे ट्राई करके देखना चाहिए, और वो मुड़ के चलना शुरू कर देती है और दीवार के आर पार हो जाती है। वो फटाक से विंडो के पास आता है और विंडो खोल के देखता है तो वो नीचे खड़ी होती है और उससे कह रही होती है ठीक है अब अपनी नज़रों से इस जगह के ऊपर फोकस करो। वो कहता है ठीक है, और फिर जैसे वो थोड़ा फोकस करता है वो टेलीपोर्ट होकर उसके सामने ही आ जाता है। वो बताती है ऐसे कई सारे हाई लेवल के जादूगर हैं जो कि टेलीपोर्टेशन का इस्तेमाल करने के लिए जाने जाते हैं, लेकिन मैंने कभी भी किसी ऐसे पर्सन के बारे में नहीं सुना है जो कि बिना पोर्टल खोले तुरंत टेलीपोर्ट कर सकता है। तुमने यहाँ पर मुझे अपनी यूनिक एबिलिटी दिखाई है तो इसके बदले मैं तुमको अपनी तलवारबाजी दिखाऊंगी। ओके, और वो अपनी तलवार को समन करके अपने हाथ में ले आती है और कह रही होती है मेरे अटैक को ब्लॉक करने की कोशिश करना। और फिर वो यहाँ पर अपनी तलवार को चलाते हुए दो तीन एनर्जी के स्लैशेस मारती है और वो सारे एनर्जी के तलवार में बदल जाते हैं और वो सब यान की तरफ बढ़ने लगते हैं। ये देखकर वो काफ़ी हैरान हो जाता है और कह रहा होता है इसके पास तो कई सारी तलवारें हैं। वो लड़की स्माइल करते हुए थोड़ा सा फोकस करती है तो फिर वो सारी तलवारें मिलकर एक लॉयन का शेप ले लेती हैं, एनर्जी से बना हुआ वुल्फ बोलता है वो, लॉयन नहीं वुल्फ है। तो वो तेज़ी से आगे की तरफ बढ़ता है, वो काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है। उसे एनर्जी से बना हुआ वुल्फ अपने पास आते हुए दिखाई दे रहा होता है और फिर तभी वो उसके पार हो जाता है, उसको कुछ नहीं होता। और ये इसका ये रिएक्शन देखकर वो हंसना शुरू कर देती है और कह रही होती है ऐसा लगता है कि तुम मेरे हमले को अवॉइड भी नहीं कर सकते हो ना ही ब्लॉक कर सकते हो, मेरी तलवार के इल्यूजन ने ही तुम्हें घुटनों पर ला दिया। यान पूछता है क्या यही एम्परर की स्वॉर्डमैनशिप है? वो कहती है क्या एम्परर की स्वॉर्डमैनशिप, और अपना पेट पकड़कर जोर से हंसना शुरू कर देती है। वो गुस्सा होते हुए कहते हैं आखिर इसमें क्या फनी बात है। और वो कहती है तुम तो सचमुच कुछ भी नहीं जानते हो, है ना नकली लॉर्ड, इसे फेरल ब्लेड कहा जाता है। ये तो बस एक बेसिक स्किल है जो कि मैंने एम्परर के गार्ड में शामिल होने से पहले ही सीख ली थी। वो कहता है क्या तुम इसको बेसिक स्किल कह रही हो? वो कहती है हाँ, द एम्परर स्वॉर्डमैनशिप तो इससे सौ गुना ज़्यादा पावरफुल है और शुरू से ही इसे इंसानों के यूज़ के लिए नहीं बनाया गया था। वो कहता है आखिर तुम्हारा इस बात से क्या मतलब कि इसको इंसानों के इस्तेमाल के लिए नहीं बनाया गया था? वो कहती है कि तुम सचमुच ये जानना चाहते हो अगर ऐसा है तो फिर मुझे साम्राज्य के इतिहास से ही शुरुआत करनी होगी। और वो हाथ उठाते हुए कहता है, सॉरी, मैं इसमें बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ और इसके अलावा मेरे को कहीं पर जाना है तो सी यू. और वो वहाँ से निकल जाता है। वो लेडी गुस्सा करने लगती है, you bread. और फिर इसके बाद हमें विलेज में कहीं पर किसी बिल्डिंग के अंदर उन दोनों को दिखाया जाता है, एडमिनिस्टर और फाइनेंशियल, जो कि फिर के कुछ खुराफात कर रहे हो शायद। एडमिनिस्टर पूछ रहा होता है, मैंने सुना है कि लॉर्ड यान ने कल रात को तुमको बुला लिया था। थॉमस कहता है, मैं तो इसके बारे में बात भी नहीं करना चाहता, उसने मेरे को अचानक ही बुला लिया था और बस मुझसे ये पूछने के लिए कि उसके ऊपर कितना कर्जा है और इतनी सी बात का उसने बवाल मचा दिया था। वो कहता है, ये सही तो है, एक लॉर्ड अपने एरिया और अपने करंट सिचुएशन के बारे में जानने के लिए जिज्ञासु तो होगा ही। थॉमस कहता है, लेकिन वो पहले ऐसा तो कभी नहीं करता था, इससे पहले कि बहुत ज़्यादा देर हो जाए, अब उनको कुछ करने की ज़रूरत है। एडमिनिस्टर पूछता है, तो फिर तुम्हारे पास क्या प्लान है? थॉमस कहता है, शायद हमें उसके चेहरे के सामने गाजर लटका देनी चाहिए। वो कहता है, आखिर गाजर से तुम्हारा क्या मतलब? वो कहता है, आखिर गाजर से तुम्हारा क्या मतलब? थॉमस कहता है, जबकि उसकी उम्र पंद्रह साल ही है तो क्या उसे अपनी फ्यूचर वाइफ के बारे में नहीं सोचना चाहिए? हमें उसके आसपास सुंदर सुंदर लड़कियां रखनी चाहिए, इस तरह से उसके पास अपने देश से संबंधित मामलों पर ध्यान देने का टाइम ही नहीं होगा। वो पूछता है, तो फिर उसके बाद क्या? थॉमस कहता है, फिर अब लोग उसे बीमार कर देंगे, जब वो इतना बीमार हो जाएगा कि उसे दिन और रात में फर्क ही पता ना चले, तो क्या हम उसे फिर कैसे अपने इच्छा अनुसार इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे? एडमिनिस्ट्रेटर कहता है, मान लो कि वो मर गया तो फिर इससे कुछ भी अच्छा नहीं होगा, ये बहुत ही ज़्यादा रिस्की है, मैं अपनी सहमति नहीं दे सकता। थॉमस कहता है, ठीक है ठीक है, हम बाद में इसके बारे में चर्चा कर सकते हैं कि आगे क्या करना है, ठीक है, लेकिन अभी के लिए कि तभी थॉमस को बाहर से कुछ लाने की आवाज़ आती है। वो फटाक से विंडो के पास जाकर खिड़की खोल के देखता है तो लॉर्ड यान गाड़ी पर खड़े होकर चिल्ला रहा होता है, तुम लोगों से मिलकर बहुत ज़्यादा खुश हुई, मैं तुम लोगों का लॉर्ड यान एल्बरोन हूँ और मैं ये घोषणा करता हूँ कि कमुई के टैक्सेस को आधा कर दिया जाएगा। और ये बात थॉमस भी सुन लेता है और कह रहा होता है, वो क्या वो बंदा पागल हो गया है। और सभी लोग देखते हैं कि लॉर्ड खुद आए हुए हैं तो वो एक्साइटेड होकर उसके आसपास इकट्ठा हो जाते हैं और खुश हो जाते हैं ये सुन के कि वो टैक्स को आधा कर रहा है। और रोंडो कहता है, माय लॉर्ड ये बहुत ज़्यादा खतरनाक है। यान कहता है, हर कोई इसको एंजॉय कर रहा है तो आप लोग इसी तरह से चलते रहेंगे जब तक कि आप लोग सरकारी दफ्तर तक ना पहुंच जाएं। वो लड़की कहती है, सत्ता के नशे में ज़्यादा मत डूबो। यान कहता है, with great powers come great responsibility, बड़ी पावर्स के साथ आती हैं बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां, मेरे ऊपर भरोसा करो, मैं जानता हूँ। और फिर तभी साइड की बिल्डिंग से आवाज़ें आती हैं, दरवाज़ा खुल जाता है, थॉमस और एडमिनिस्ट्रेटर आ रहे होते हैं लोगों को धक्का देते हुए और थॉमस उसको वहां पर देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा कर रहा होता है और यहाँ सोच रहा होता है, अब जबकि मुझे अपनी पावर का टेस्ट मिल गया है तो सभी पॉसिबिलिटीज़ के बारे में सोचना मज़ेदार है, शायद अब टाइम आ गया है कि मैं इसका इस्तेमाल करना शुरू कर दूँ। और फिर वो गाड़ी से जंप करते हुए नीचे उतर आता है। थॉमस उसके पास आ जाते हैं और कह रहा होता है, आपका स्वागत है माय लॉर्ड। वो कह रहा होता है, तो ये है गवर्नमेंट ऑफिस। और थॉमस कहता है, मुझे नहीं पता था कि आज मुझे आपसे यहाँ पर मिलने का सौभाग्य प्राप्त होगा। यान कहता है, तुम दोनों तो हमेशा मुझसे मिलने आते रहते हो, तो मैंने सोचा कि इस बार मैं तुम्हारा एहसान चुका दूं, तो फिर चलो यहाँ पर जरा चारों ओर नजर डाली जाए। एडमिनिस्ट्रेटर झुकते हुए कहता है, प्लीज अंदर आइए। और फिर वो चलते हुए जा रहा होता है और वो सभी लोग उसके साथ साथ ही चल रहे होते हैं। और फिर वो एक कमरे के पास आकर रुक जाता है और उसका दरवाज़ा खोल कर देखता है तो अंदर एक शानदार सा गार्डन सा बना हुआ रहता है। इसको देखते हुए वो कहता है, वाह।
ये तो महल के बगीचे से भी बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है, इस जगह पर तो बहुत सारा पैसा लगा होगा, है ना? ये सुनते ही थॉमस थोड़ा शौक हो जाता है और बोल रहा होता है माय लॉर्ड ये बगीचा हमने नहीं बनाया है, ये तो हमेशा से यहीं पर था। यान कहता है ओ सच में? तो मुझे लगता है कि मेरे को कोई गलतफहमी हो गई थी। और वो थोड़ा सा हल्का सा हंस देता है तो थॉमस भी आगे से हंसना शुरू कर देता है और वो कहता है वैसे मैंने सुना है कि तुम दोनों ने इस रिंग से पहले मेरे प्रति निष्ठा की शपथ ली थी, क्या ये सच है? वो दोनों ही बोलते हैं हाँ लॉर्ड ये तो करेक्ट है ऑफ कोर्स। तो फिर मैं सीधे मुद्दे पर आ जाता हूँ। मैं चाहता हूँ कि तुम लोग हर गाँव में टैक्सेस को कम करके ठीक वैसे ही कर दो जैसे मेरे पिता के शासन काल में था। और ये सुनते से वो दोनों हैरान हो जाते हैं और थॉमस चिल्लाते हुए कहता है लॉर्ड यान आप हम दोनों से पहले डिस्कशन किए बिना ऐसे इंपॉर्टेंट डिसीजन पर कैसे पहुंच गए? मैंने सुना है कि जो लोग अपने टैक्स नहीं चुका पाते वो खदानों में गुलामी कर रहे हैं, उनमें से कुछ तो वहाँ मर भी जाते हैं। क्या तुमको नहीं लगता कि हमें किसी प्रकार के सुधार की ज़रूरत है? और वो कहता है ये सब आपके लिए ही है माय लॉर्ड, अगर आप ग्रेट लॉर्ड वार्नो का कर्जा चुकाने में नाकामयाब हो गए तो फिर कौन जानता है कि वो आपसे क्या मांगने लगेगा। इसलिए इस कर्जे को जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी चुकाना आपके लिए और इस लैंड के लिए दोनों के लिए ही सबसे बेस्ट ऑप्शन है। यान कहता है फिर भी इससे कोई भी अच्छा रिजल्ट नहीं निकलेगा। थॉमस कहता है आखिर आपका इससे क्या मतलब? यान बोलता है अपन ने ऑलरेडी इतना ज़्यादा टैक्स बढ़ाकर तो रखा हुआ है, लेकिन इसका रिजल्ट तो कहीं पर भी नजर नहीं आ रहा है, हम पर तो अभी भी बहुत सारा कर्जा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि कोई पर्सन तो है जो गलत काम कर रहा होगा, है ना थॉमस? थॉमस कहते हैं कहीं आपको मेरे ऊपर तो शक नहीं हो रहा है ना? वो बोलता है अरे बिल्कुल भी नहीं, तुमने तो मेरी इतनी अच्छी तरह से देखभाल करी है और तुम्हें तो वही पर्सन थे जो कि मेरे लिए वो रेयर दवाई लेकर आया था, और वैसे भी मुझे करंट सिचुएशन अच्छी नहीं लग रही है, भले ही हमें अपना कर्जा चुकाने में ज़्यादा टाइम लगे पर मेरी प्रायोरिटी तो ये मेक श्योर करना ही होनी चाहिए कि मेरे लोग खुश रहें। थॉमस कहते हैं लेकिन स्टेट तो पहले ही बढ़े हुए टैक्सेस के हिसाब से ही पैसा खर्च कर रहा है, हमने सालों साल एफर्ट कर कर टैक्स को इतना बढ़ाया है और आप बस किसी शक के आधार पर हमारे प्रयासों को इस तरह से मिटा नहीं सकते। यह सुनते ही वो सीरियस होते हुए कहता है क्या तुम मेरे ऑर्डर को डिनाई करने की कोशिश कर रहे हो थॉमस? वो कहता है मैं माफ़ी चाहता हूँ माय लॉर्ड, लेकिन ये टैक्सेस आपकी अनुमति से ही बढ़ाए गए थे और आपने अपने अतीत की सारी यादें खो दी हैं। प्लीज़ ये समझिए, आपके करंट डिसीजन को सही मानना मेरे लिए बहुत ही मुश्किल है। यह सुनते से यान कहता है अच्छा तो तुम ऐसा सोचते हो। और फिर वो एडमिनिस्ट्रेटर से कहता है नोआस तुम्हें इसके बारे में क्या लगता है, क्या तुम थॉमस के साथ एग्री करते हो? और वो झुकते हुए कहता है अगर आप अपने डिसीजन पर श्योर हो तो माय लॉर्ड मैं आपके ही कमांड को फॉलो करूंगा। ये सुनते से यान उसको शाबाशी देता है और हंसते हुए कह रहा होता है ऐसा लगता है कि तुम मेरे सेंटिमेंट्स को अच्छे से समझ सकते हो, I like it. Thomas चिल्लाते हुए कहता है नोआस वो पर्सन नहीं है जो कि आपके फाइनेंस की चीज़ों को संभालता है, आपको मेरी बात के ऊपर भरोसा करना चाहिए। अभी टैक्सेस को कम करने का नहीं बल्कि बढ़ाने का टाइम है। वो अपना कान खुजाते हुए कहता है जो भी हो अब मुझे महल में वापस जाना चाहिए, मैं काफी थक गया हूँ। और फिर नेक्स्ट में दिखाया जाता है वो अपनी गाड़ी के पास पहुंच जाता है, गाड़ी में बैठने वाला होता है कि तभी रुक जाता है और पीछे मुड़ते हुए नोआस को आवाज देकर बुलाता है और उसके कान में बोलता है क्या तुम मेरे लिए थॉमस को मनाने की कोशिश करोगे? वो कहता है मैं अपनी तरफ से बेस्ट करूंगा सर। और फिर वो गाड़ी में बैठ जाता है और जाने से पहले कहता है अरे हाँ थॉमस, कौन जानता है शायद आज रात हमारी एक और मीटिंग हो जाए। वो हाथ मुड़ते हुए कहता है मैं आपके कमांड के अंडर ही काम करता हूँ मास्टर। और फिर वो अपनी गाड़ी में बैठकर निकल जाता है और उसके जाते से थॉमस गुस्सा करना शुरू कर देता है, कह रहा होता है मनी मन में उसकी इतनी हिम्मत।
और फिर हमें न्योस का सीन दिखाया जाता है। उसके सामने वो स्प्रेड आ जाती है और कह रही होती है आखिर तुम थॉमस के बारे में क्या करने जा रहे हो। यान कहता है और क्या, मुझे उसे एक सबक सिखाना होगा। उसे कमीने के पास तो ज़मीर ही नहीं है, जो चाहता है वही लौटता है।